तो इस ताइप के घार होते हैं गाओं के कच्छे ठीक सालन रेडी हो रहा है शाम का टाइम है ठीक है साइट पे ये मातारणी का बंदिर है ये घार है ये देखें और स्थान पे चुनरी भी चड़ी हुई है रमरम दोस्तो मैं हूँ आपका दास मनोहर दास और वेलकम करता आपका माही विलोग्स पाकिस्तानी में तो उमीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे शाम का टाइम है तकरिबन 5-6 बज़रे है और आज जो मौसम है बिल्फुल अबर आलूद हुआ पड़ा है हर तरफ बादली बादल खाले बादल चाही हुए है और आज जैसा जो माहोल ह मुझे लगता है आज बारिश पड़ेगी तो बहुत तेज बारिश पड़ेगी आज के दिन तो इधर मैं आपको थोड़ा सा माहोल दिखाता चलू लिछमी देवी जो के घास कुतर रही है यहां पे और खुद से बड़ी मशीन है लटक लटक के घास कुतर रही है आपको जो है इसको अमा क्या कहते है इसको बर्सन कहते है यह बर्सन का गास है यह कुतर के जानरों को डाला जाता है जोर लगाओ है इतनी बड़ी मशीन है लटकरी है उसके साथ इतना सा बिचारी का कद है इसके बाद आपकी बारी है इसका नाम गोपी है यह हमारी लिछमी देव जानवरों को डालेंगे यहाँ जी घर के जानवर यहाँ पे है और शाम का माहौल है और पीछे आप बादल देख सकते हैं फुल अंधेरी काल यह बादल चाहे हुए है और यह रात को ना बारिश लाजमी होगी आज जो माहौल बना हुआ है इधर हमारी एक बेटी और खेल र अच्छा अपना नाम बताओ इधर देखो फून में देखो नाम बताओ अपना क्या नाम है लाट्टो मत्थे तो सिंगार दी यह नीला देवी यह स्कूल नहीं जाती है गंदी लड़की है अच्छा जी आपको भी गाउं के कच्छे घरों की कंडिशन दिखाता हूं अगर अच्छा पर यह सालन रेडी हो रहा है शाम का टाइम है ठीक है और चावल बन रहे हैं यहां पर और और मैं आपको दिखाता चलूं इस साइट पर यह मतारानी का बंदीर है यह घर है और इसको दुपैर बूटी कहती है न यह दुपैर में इसके फूल खिलते हैं इसके कटि कार इधर यह दोजे मातारानी का और इस साथ पर जो रहना स्थान बना हुआ इह देखें और स्थान पर सुनरी भी सुआ हुई हैं अगर कहां पर महिन्द्र आ रहे हैं क्या अथा कहा गये थे इसायन को पानी तरहा हो पानी को फेरो पानीふला यह जो न क्या पैना हुआ है आपने इस चाचु को दिखाओ यह डेखे कितने ब्यूटीफुल कंगन पैने इना मैं निकाल लूँ इसको ले लूँ मैं निकाल लूँ निकाल रहा हुआ लड़की को गुशार है मैंड शेक करो कैसे करते हो नमस्ते नमस्ते करो चीकु तो कि इस पे तो अप तो सणसल गुजड़ जाता है यह पर जाते ही उनिवर्सटी जल की लाइफ और यहाँ पर पहले हमारी दुकान हुआ करती थी दादा वालों की इस जगह पर इसको हम हट्टी बोलते पिस academia होती थी और शाम के होते हैं वक्त के साथ ना अब हालात बदल गए हैं तो सब कुछ छूटता जा रहा है यह जी माहूल है इदर का तो नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में फिर आपके साथ एक अच्छा सा कॉंटेंट शियर करेंगे तो सुबह सैटर्डे और सैटर्डे को मेरी क्लास होती है तो कैसे स्टर्गल करके वहां तक पहुंचे हैं आगे उनका फ्यूचर के आए वह भी आपको दिखाऊंगा यूनिवस्टी भी विजट करवाऊंगा तो अब ही तो मैं निकल रहा हूं होस्टल की तरफ तो आपको जाके होस्टल का वियू भी करवाता हूं ठीक है और रस्ता भी आपको दिखाता हूँ यहां से हमारे गाउं का